प्रेंड आज मैं आपके लिए नौया और बहुत आशानिक डिजाइन लेकाई हूँ दिखिए दिखने में बहुत सुन्दर है इसे यह पाच फंदे और दस लाइव की डिजाइन है फाइब फंदे और टेंच लाइव की डिजाइन है देखिए अब अपनी परसंद की हिसाब से होर प्रोजेक्ट में डाल सकते हैं गए गत Squeeze थे तरह देख़ाए यह और पिछे की तरह से इस थार देखते हैं डेखिए धितना सुन्दर है देखिए बानने के बाद बूज़ शुन्दर दिखती है यह दिखे अब ये बंता कैसे है इसमें मैंने 5 प्लस 5 की हिसाब से लेना है फंदे और 2 फंदे एक्स्ट्रा लेना है और 5 फंद की और 10 सिलायों की डिजाइन है ये दिखे बंता कैसे है पहले 6 फंदे सिधा बिंडेंगे सिधा सिधा 6 फंदे इसलिए एक एक्स्ट्रा है 1 2 3 4 5 5 सिधा एक उल्टा फिर धागा पीछे इसमें से लेना है सिलायको इसमें से सिधा फिर धागा आगे एक उल्टा फिर धागा पीछे इसमें से लेना है फंदे में से शिलायको एक सिधा फिर एक उल्टा फिर धागा पीछे देके एक एक्स्ट्रा 1 2 3 4 5 सिधा और एक उल्टा एक सिधा एक उल्टा एक उल्टा एक सिधा एक उल्टा विदार हो गया फिर फाइव शीधा टू थ्री फोर फाइव और एक्ष्टा एक था एक एक्ष्टा हो गया शिक्स पीछे बैक सैट से देखे कैसे हो रहा है है इंक शीधा सीधा ही होगा जो शीधा 5 था 5 शीधा होगा एक एक्ष्टा लेकर शीधा है वान टू ट्री फोर फाइव शीधा कर लिया अब देखें यह जो है इस फंद्य को धागा आगे किताब लेखर यह दिखें इसमीशिलाई को लेना है फिर धागा आपनी तरफ करना है एक उल्टा धागा पीछे की तरफ करना है इसमें से लेना है फिर धागा आपनी तरफ उल्टा धागा पीछे की तरफ इसमें से शीथा फिर शिक्स उल्टा तर्द लाएं तर्द लाएं तर्द शीधा 1,2,3,4,5 शीधा आवी की तर्व धागा एक उटा धागा पीछे देखिए इसमें से लेना है शीधा होगया एक उटा फिर धागा पीछे इसमें से शीधा लेना है शीधा पेरोटा फिर शीधा शीधा बिनना है 5 फांदे और 10 शिलायो की दिजैन है यह बहुती आशान है बैक साइड फिर वही वही एक की चीज रिपीट करना है शिलायो की पिछे और बैक साइड और फांट साइड से टेन शिलायो तक फिर चेंज करना है कहा का हिब टेकर कि इस मेंसे लेना है पिर एक उटा नहीं की इस मेंसे लेना है में रता प्रेश फांदे में से लेना है ओ प्रेश國े हिल रे डीपधिण खा बी लबागा जर्धिक59य को डंडिकी है यही टेन लाइन तब रिपीट करना है एक उटा देखे इस में से रेकर शिदा हो गया करना है करना है करना है कर देखे इस तरह वान टू थी लाइन तक हुआ है फोर अब आवले एक मतलब आठ से टेन लाइन तक इसे पिनना है शिदा होल्टा शिदा होल्टा रिपीट करना है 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 झाल झाल तो टो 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 लाइन हो गया अब पिच्छे की तरफ से यह नाइन्थ लाइन है नाइन्थ स्लाई है तेंच स्लाई हो जाब तेंच स्लाई में डिजाइन कम्प्लीट हो जाते हैं झाल झाल पाच स्लाई वान टू थी फोर फाइब तक यह बन गया तेंच स्लाई हो में अब अभी एक सीधा एक उटा बिनना है एक सीलाई शीधा यह शीधा शीधा बिनन्गी पूरता विन यह बेक साथ से कर दो कर दो एक शीद्धा एक विल्टा बिंग लिया दूर सिलाई अब दिखें क्या करना है अब अल्टर करना है वस अब दिखें एक उल्टा यह दर से शिलाई लेकर शीद्धा एक उल्टा एक शीद्धा एक उल्टा अब यह जो पाच इसको शीद्धा बिनना है यह दर से फाइक वान तू थ्री फोर फाइक देखें फिर एक उल्टा देखें इसमें से एक सीद्धा एक उल्टा यह दिकें एक सीद्धा एक उल्टा और यह एक श्टा को फांदे था इछे से ओही चीज़ वही डिजाइन का रिपीट है, 10 लाइन तब यही रिपीट होते जाएगा, देखे, सीधा, उल्टा, फिर सीधा, उल्टा, सीधा, फिर 5 उल्टा, 1, 2, 3, 4, 5, फिर टेके, सीधा, उल्टा, सीधा, उल्टा, सीधा, उल्टा, सीधा, यही बार बार रिपीट करते जाना तो डिजाइन आपका बन जाएगा, आपको इस तरह बनने के बाद इस तरह दिखेगा, आपको पसंद आई होंगे, फ्रेंड मेरी वीडियो का पहली बार देख रहा है तो, मेरी वीडियो को सब्सक्राइब जरूर करना, लाइक, श्यार, कॉमेंट करना नहीं भूलना, प्लीज, सब्सक्राइब जरूर करना, थैंक यू फॉर वाच्चिन,